हेलो डियर स्टूडेंट्स, मेरे परम प्रिय विद्यार्थियों, एटीसी AAI JE ATC 2022 और इस बार एटीसी के सिलेबस में Mathematics में मेंशन किया गया है कि 10+2 लेवल। और मैं बता दूं कि मैं Topics लेकर के आया हूं कि क्या मोस्ट एक्सपेक्टेड Topics हो सकते हैं इस साल के लिए। तो प्रीवियस पेपर का एनालिसिस कह लीजिए या फिर गट फीलिंग कह लीजिए या कह लीजिए एक्सपीरियंस, तो जो भी मैं आपके पास टॉपिक बताने वाला हूं मॉड्यूल के अंदर में वो बहुत इंपॉर्टेंट Topics होने वाले हैं। और उन Topics के अंदर में भी मैं बता दूंगा कि किस टाइप के और चीजें, इसके बाद जो अगला सेशन होगा उसमें कैसे क्वेश्चंस आपको दिख सकते हैं। आज मैं सिर्फ Topics की बात करूंगा, सिर्फ सिलेबस की बात करूंगा, सिर्फ प्लान की बात करूंगा, तो ध्यान से सुनना इस वाले वीडियो में होने क्या वाला है। तो इसको मैंने सेवन मॉड्यूल्स में डिवाइड किया हुआ है। तो अगर मैं फर्स्ट मॉड्यूल की बात करूं तो पहला मॉड्यूल है, यहां पर लिखा हुआ है कैलकुलस, ठीक है। तो देखो इसके अंदर मैं अगर बात करूं तो बारह यहां पर पार्ट्स में बात की गई है। तो कैलकुलस के अंदर अगर मैं बात करूं तो स्टार्टिंग के आपको छह पार्ट पहले दिखाता हूं और उसके बाद फिर उसके नेक्स्ट छह पार्ट दिखाऊंगा। तो मॉड्यूल वन, फर्स्ट अगर मॉड्यूल में मैं बात करता हूं तो कैलकुलस के अंदर यहां पर फंक्शन से क्वेश्चन आपके पास आ सकता है। डिफरेंशियल कोफिशिएंट, ये एक नया आप टर्म सुनेंगे, बट डिफरेंशियल कोफिशिएंट क्या, बिल्कुल ट्वेल्थ लेवल क्वेश्चन है, डिफरेंशिएशन वाला पार्ट है। लिमिट और इनडिटरमाइंड फॉर्म से हमारे पास सवाल जो है वो आ सकता है। कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी से सवाल हमारे पास आ सकता है। Application of dy by dx से हमारे पास सवाल आ सकता है। आपको लगेगा सर ये तो नया टॉपिक हो गया, कोई भी नया टॉपिक नहीं है, ये भी एग्जैक्टली आपके पास ट्वेल्थ का टॉपिक है। तो ये मैं बताऊंगा आपको जब हम पढ़ाएंगे। अभी एटीसी का बैच चल रहा है, मैं और पारस सर हम दोनों ही Mathematics की क्लास ले रहे हैं। जो बच्चे हैं वो झम होकर के पढ़ रहे हैं एकदम गजब के तरीके से, हजारों की तादाद में बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, मजा कर रहे हैं। तो application of dy by dx के अंदर क्या होने वाला है वो इसके नीचे हम लोगों को दिख रहा है मैक्सिमम मिनिमा। तो आने वाले जो ट्वेल्व और Topics है उसके बारे में बात कर लूँ तो छह से लेकर बारह तक के बारे में बात करते हैं आपके पास। तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, अगर मैं बात करूं तो टॉपिक और क्या क्या हमारे पास दिख रहा है, तो यहाँ पर आपके पास मैक्सिमम मिनिमा एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके पास है, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास मोनोटोनिक फंक्शन की बात कर ले, लेग्रांजेस थ्योरम से हमारे पास जो क्वेश्चन है वो एटीसी के एग्जाम में दिखने वाले हैं। इनडेफिनिट इंटीग्रल मतलब formula based direct integral substitution वगैरह से क्वेश्चन आता है। डेफिनेट इंटीग्रल से भी हमारे पास क्वेश्चन आने वाला है। तो इंटीग्रेशन पार्ट में दोनों पार्ट है। इसके अलावा इसके अलावा एप्लीकेशन, तो यहां पर लेंथ एरिया वॉल्यूम से रिलेटेड आपके पास सवाल आता है। प्रॉपर्टीज जो हमारे पास छह सात प्रॉपर्टी हम पढ़ते हैं डेफिनेट इंटीग्रल की, वहां से भी सवाल आपको देखने को मिलेगा। नोट करते रहिएगा, नोट करते रहिएगा, ठीक है।
एरिया, तो यहाँ पर एप्लीकेशन के साथ में एरिया से रिलेटेड भी, एरिया जो है एप्लीकेशन ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल का ही पार्ट है। बट मैं बता दूँ इस बार के लिए 2022 के लिए मेरे अकॉर्डिंग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है एरिया से रिलेटेड सवाल आपके पास। ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन हमारे पास आने वाला है, ठीक है, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन। बट मैं यहाँ पर ऐड कर दूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बट अगर पिछले बार के एक्सपीरियंस को देखें तो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन भी है, तो ऐसा नहीं है कि इस टॉपिक को मैं छोड़ दूँगा। अभी हम लोग, अगर मैं बात करूँ कि अभी हम क्या, आप सर क्या पढ़ा रहे हैं अभी, तो अभी मैं ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ा रहा हूं, बट मैं पार्शियल डेरिवेटिव्स की भी बात करूँगा, ठीक है। सो माय डियर स्टूडेंट्स, मैं पार्शियल डेरिवेटिव्स की भी बात करूँगा, बट इस बार के लिए अगर मैं बात करूँ तो ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन मुझे ज्यादा इंपॉर्टेंट लगा, इसलिए मैंने स्पेशली मेंशन किया ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन, क्योंकि टेन प्लस टू उन्होंने फोकस किया तो मेरा फोकस का पार्ट वो रहेगा। बट हाँ, मैं बताऊँगा कि क्या चीजें छोड़नी है और क्या चीजें पढ़नी है, क्लियर। तो जब मैं पढ़ा रहा हूं यहां पर, ठीक है, कल मंडे है, फिर मेरी क्लास होगी, तो मंडे टू फ्राइडे मेरी क्लास होती है, सैटरडे संडे को पारस की क्लास होती है, पारस सर की क्लास होती है। हम लोग प्रिपरेशन, गजब की प्रिपरेशन आप लोग को दे रहे हैं एटीसी की, तो प्रिपरेशन तो आप कर ही रहे हो, वो तो दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो मॉड्यूल टू की अगर मैं बात करता हूँ, ये देखो यही सब आपको पढ़ा रहे हैं मॉड्यूल टू में। तो मॉड्यूल टू के अंदर मैं पाँच पॉइंट्स के अंदर देखूँ, अगर ध्यान से देखो तो मॉड्यूल टू में अगर टेन प्लस टू मैच कराऊं मैं, तो कोऑर्डिनेट एंड स्ट्रेट लाइन वाला पार्ट हो गया, है ना, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन वाला पार्ट हो गया, सर्कल, पैराबोला, इलिप्स, हाइपरबोला, यहाँ से इसेंट्रिसिटी से लेकर के स्ट्रेट लाइन से लेकर के थ्री डी ज्योमेट्री से लेकर के ये सारा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री वाला पार्ट जो है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इस बार के लिए होने वाला है। तो मैथमेटिक्स में ये सारी चीजें आप लोगों को कवर की जाएँगी। तो ये हो गया मॉड्यूल टू की अगर मैं बात करूँ, ठीक है, मॉड्यूल टू के अंदर ये सब आप लोग को प्रिपरेशन मोड में रखना है, प्रिपरेशन करनी है इसकी। अब बात कर लेते हैं सर मॉड्यूल थ्री में आपने क्या रखा हुआ है, तो ध्यान से देखिएगा, अगर मैं मॉड्यूल थ्री की बात करूँ तो मॉड्यूल थ्री के अंदर हम लोगों ने अलजेब्रा वाले पार्ट को रखा है। अलजेब्रा को सेवन पार्ट्स में डिवाइड किया है, ऊपर अलजेब्रा लिखा हुआ है, ठीक है। तो क्या क्या है इसके अंदर, तो यहाँ पर आपके पास प्रोग्रेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आपको दिखेगा, ठीक है, इनइक्वालिटी आया ही था सवाल में, सीरीज आया ही था, बट यस अगर आप देखोगे ध्यान से तो अगेन ये ट्वेल्थ वाला पार्ट इलेवेंथ वाले पार्ट से रिलेटेड है। इक्वेशन और इन इक्वेशन एक्सप्रेशन से भी हमारे पास क्वेश्चन है, बट मैं इस बार बोल दूँ कि आपको प्रोग्रेशन और रिलेशन को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, है ना, इनइक्वालिटी वाले प्रॉब्लम को बिल्कुल भी नहीं छोड़ के जाना है। आप भले पाँच क्वेश्चन करो, सात क्वेश्चन करो, बट करके जाना बहुत जरूरी है एटीसी में, ठीक है। इक्वेशन अगर की बात करें तो ठीक है, ये वाला पार्ट तो देखेंगे देखेंगे, साथ ही साथ कॉम्प्लेक्स नंबर में, बट इस बार मैं बोलूं कि थोड़ा सा वेरिएबल वाले पार्ट में भी सोचेंगे हम, सीआर इक्वेशन वाले पार्ट में भी सोचेंगे। हालाँकि आप सोचेंगे सीआर इक्वेशन वाला पार्ट तो सर ट्वेल्थ में नहीं था, बट मैं बता दूँ कि यार पार्शियल डिफरेंशिएशन तो ट्वेल्थ में है, एग्जैक्टली। तो आप समझिए उस चीज को कि कैसे रिलेटेड है चीजें। वो पूछ कॉम्प्लेक्स रहा है बट कर आपको पार्शियल डिफरेंशिएशन पढ़ना है, है ना, आपको एक्चुअली पार्शियल डिफरेंशिएशन आप कर रहे हो, फिर आप उसको बोल रहे हो सीआर इक्वेशन, तो यहाँ से आपके पास सवाल आएगा। परमुटेशन कॉम्बिनेशन एक बहुत ही गुड टॉपिक होने वाला है, तो परमुटेशन कॉम्बिनेशन के अंदर आपके पास सवाल आने वाला है। अगर मैं बात करूँ डिटर्मिनेंट्स, ठीक है, डिटर्मिनेंट से आपको रिलेटेड क्वेश्चन आने वाला है। आ, यहाँ पर मैंने मेंशन कर दिया, चूंकि ट्वेल्थ में हमारे पास नॉर्मली क्रेमर रूल मेंशन होता है, बट ठीक है, बट डिटर्मिनेंट के अंदर जब आप कवर करोगे तो सारी चीजें वहां पर आपके पास कवर हो जाएंगी। बाइनोमियल थ्योरम की बात करें या पॉजिटिव इंटीग्रल इंडेक्स की बात करें, तो यहाँ पर मैं बोलूँ कि बाइनोमियल थ्योरम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको भी सर्कल कर लीजिए भाई, ठीक है, ये हम पढ़ेंगे। बाइनोमियल थ्योरम की अगर अपन बात करें तो ये हम लोग पढ़ेंगे। और प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक्स में प्रोबेबिलिटी वाले पार्ट में भी बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ेंगे। तो देखो binomial theorem that is different, binomial distribution that is different, ठीक है। अब नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो मैट्राइसेस, मैट्राइसेस और डिटर्मिनेंट वाले पार्ट को मैंने खत्म किया है अभी। अगर अपन एटीसी देखेंगे तो मैट्राइसेस और डिटर्मिनेंट वाले पार्ट को मैंने अभी खत्म किया है। तो डिफरेंशियल इक्वेशन मैंने स्टार्ट किया है, ऑर्डिनरी मैं पढ़ा रहा हूं बट मैं पार्शियल भी आप लोग को डील करूंगा, so don't worry for that, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आ, हम ओल्ड पेपर बेस्ड एनालिसिस करेंगे, हम प्रिडिक्शन बेस्ड एनालिसिस भी करेंगे, जिसमें ओल्ड तो कवर होगा ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो मॉड्यूल फोर की अगर अपन बात करते हैं आपके पास, तो मॉड्यूल फोर के अंदर ट्रिग्नोमेट्री, और मैं बता दूं यार ट्रिग्नोमेट्री में ना, ट्रिग्नोमेट्री में इस बार आपको अच्छे क्वेश्चन दिखने का चांस है, तो ट्रिग्नोमेट्री को थोड़ा सा फोकस करिएगा क्योंकि इलेवेंथ का पार्ट होता है नॉर्मली। तो यहाँ पर आइडेंटिटीज, ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटीज से सवाल आता है, आपको डायरेक्ट फॉर्मूला पूछ सकता है ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी का, रिपीट, आपको डायरेक्टली फॉर्मूला पूछ सकता है ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी का, ठीक है। सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन से रिलेटेड आपके पास क्वेश्चन आ सकता है, पाइथागोरस से रिलेटेड आपके पास क्वेश्चन आ सकता है, बेसिक से पूछेगा, ऐसा कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं पूछ देगा कि बोलेगा भैया बन ही नहीं रहा, आपको बेसिक से पूछेगा, आपको हाइट डिस्टेंस से पूछ सकता है, आपको हाइट और डिस्टेंस आपके पास पूछ सकता है, आपको एप्लीकेशन वाला पार्ट पूछ सकता है, आपको ये बोल सकता है कि भैया एक मीनार है, यहाँ से एक बच्चा नीचे देख रहा है, ठीक है, यहाँ से इसको एक बच्चा देख रहा है, यहाँ पर ये एंगल बना, अब ये बना रहा है तो यहाँ पर ये एंगल बना, तो बोल दिया यहाँ का डिस्टेंस बीच का निकालो, या सूरज के कारण जो है इस पेड़ की जो परछाई है वो यहाँ बन रही है, तो इस परछाई का या इस इस पेड़ का जो है आप हाइट निकालिए, बेस निकालिए, ठीक है। तो ये सारे सवाल जो है आपके पास डेफिनेटली हाइट डिस्टेंस के अंदर आपके पास आएंगे। सॉल्यूशन ऑफ, देखो प्रॉपर्टी और सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल्स, तो यहां से भी हमारे पास सवाल जो है वो देखने को मिलते हैं। लॉग से भी क्वेश्चन हमारे पास आएगा, तो ये सारी चीजें ट्रिग्नोमेट्री के अंदर आप कवर करने वाले हो। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री से भी आएगा, बट मुझे ऐसा लगता है कि कभी भी ट्रिग्नोमेट्री को देगा तो इंटीग्रेशन के साथ मिक्स करके दे तो ज्यादा मजा है नहीं बोलो। इंटीग्रेशन के अंदर मिक्स करके देगा तो कैसे देगा सर? सब्स्टिट्यूशन दे दिया भाई, साइन इनवर्स के नीचे में under root one minus x square डाल के दे दिया, आपको लगा अच्छा चलो साइन इनवर्स को टी ले लो तो नीचे वाला आ गया और डीएक्स करके सॉल्व कर दिया, इसी में लिमिट दे दिया, इसी में विदाउट लिमिट दे दिया, तो ऐसे सवाल आपको देगा। तो ट्रिग्नोमेट्री आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, याद रखिएगा।
और ट्रिग्नोमेट्री मैक्सिमम लोग ना गलत बना के आ जाते हैं, अगर जहां पर एक्सप्रेशन वाले सवाल आते हैं वहां पर आप लोग ट्रिग्नोमेट्री में गलती करते हो, तो इस चीज को फोकस में करिएगा कि ट्रिग्नोमेट्री में गलती मत हो। देखो मैंने स्पेशली लिखा क्या है, AAI JE ATC 2022, ठीक है। तो पूरा का पूरा मैथमेटिक्स की बात करें, आगे हम बात करें अगर तो मॉड्यूल 5 के अंदर आप देखोगे तो आपके पास प्रोबेबिलिटी आ रहा है, बट हाँ मैपिंग और सेट ऑपरेशन से भी क्वेश्चन आता है, सेट थ्योरी से भी सवाल आते हैं, आते हैं, आते हैं। बट यहां पर ऐसा नहीं कि हम इस, कुछ लोग इसको छोड़ने का प्लान कर दे, चलो छोड़ दे, बट हमको एकदम, आपको एकदम बेसिक बेसिक चीजें बताएंगे, ठीक है। मैपिंग आपको बताएंगे इनटू ऑन टू जो होता है, one one corresponding, one many corresponding, many one corresponding, यहां से भी आपको सवाल देखने को मिलेगा, ठीक है। यहां से भी आपको सवाल देखने को मिलेगा, तो ऐसा नहीं कि आपसे छूटेगा, आपसे बनेगा सवाल जो है। और प्रोबेबिलिटी तो फिक्स है, इसको दुनिया कोई ताकत नहीं रोक सकती है, तो प्रोबेबिलिटी से भी आपको सवाल देखने को मिलेगा। बट प्रोबेबिलिटी लिख देने का मतलब ये होता है कि सर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, बॉल वाले क्वेश्चन, ट्री डायग्राम वाले क्वेश्चन, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन वाले क्वेश्चन, तो वेरियस काइंड ऑफ क्वेश्चंस आपके पास देखने को मिलेंगे। यहां पर पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भी आपको पढ़ाया जाएगा, ताकि अगर उस लेवल को टच करे, ट्वेल्थ से थोड़ा सा भी आगे बढ़े तो भी आपसे बने, और ट्वेल्थ तो बनेगा ही बनेगा, इलेवन ट्वेल्थ तो बनेगा ही बनेगा, उसमें कोई दुनिया की ताकत रोक नहीं सकती है। तो मॉड्यूल 5 के अंदर प्रॉपर्टी, और प्रॉपर्टी के अंदर ही मैंने सेट थ्योरी वगैरह डाल दिया क्योंकि रिलेटेड है, रिलेटेड है, फीलिंग रिलेटेड है। नंबर 6 मॉड्यूल, तो यहां पर वेक्टर वाला पार्ट आप लोग का स्टार्ट हो चुका है और पारस सर जो है वो वेक्टर वाले पार्ट में पहुंच चुके हैं, आई थिंक स्टार्ट कर चुके हैं। यहां पर वेक्टर और एप्लीकेशन, और वेक्टर जो है आपके पास मैकेनिक्स में स्पेशली ये पार्ट फिजिक्स में भी आएगा, और ये ना ये ये वाला पार्ट जो है ना ये मैथ्स का भी पार्ट हो सकता है, तो ये वाले पार्ट को आप बिल्कुल केयर करिएगा क्योंकि यहां से ये M प्लस पी के कॉम्बिनेशन में है बाबू, तो ये आता ही है सवाल, ये आता ही है, इसको रोक नहीं सकते तुम, ये आएगा ही, मतलब ऐसे अवॉइड नहीं कर सकते इसको। तो यहां से सवाल बनना है, इसको मैंने मॉड्यूल 6 में रखा हुआ है। तो वेक्टर और एप्लीकेशन को छोड़ नहीं देंगे, और स्पेशली मैकेनिक्स में ऑपरेशंस को बिल्कुल भूल नहीं जाएंगे, निग्लेक्ट नहीं कर देंगे। आगे की बात मैं करूं, अगर फास्ट मोड में देखा जाए तो सेवेंथ मॉड्यूल में मैंने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और थ्री डी ज्योमेट्री को थ्री डायमेंशन में रखा हुआ है, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी से रिलेटेड बात चल रही कि पॉइंट क्या, डायरेक्शन क्या, कोसाइन रेशियो क्या, स्ट्रेट लाइन क्या, प्लेन्स क्या, प्लेन के अंदर परपेंडिकुलर, प्लेन आ गया तो परपेंडिकुलर तो बिल्कुल आएगा ही आएगा। तो यही वाला टॉपिक अभी लेटेस्ट हम लोग का चल रहा है, इसको पारस सर जो है वो डील कर रहे हैं आपके पास, ठीक है, ठीक है, इसको डील कर रहे हैं आपके पास। और मजेदार चीज बता दूं कि आज संडे है और आज ही 9 बजे क्लास है, ऐप में क्लास है, तो ऐप की क्लास आप मिस मत करिएगा। अगर आप यूट्यूब पे हैं तो यूट्यूब पे तो नहीं पढ़ा रहे हम लोग, पेड कोर्स है भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैं इसमें चैट पे, मतलब उस पे कमेंट पे आपको लिंक भी दे दूंगा, आप कोर्स जाके खरीद सकते हो एटीसी का। सर कोर्स की अगर बात कर लें तो कोर्स की अगर मैं बात करूं आपके पास, तो कोर्स जो है वो 3500 का कोर्स है, ठीक है। आप कोर्स जो है जा करके ले सकते हो। और अगर आप गेट एकेडमी के स्टूडेंट हो तो आप प्लीज़ जो है live class at the rate GATE academy dot co dot in पे आप मेल कर दो, या फिर हमारे कस्टमर सपोर्ट नंबर पे, स्टूडेंट सपोर्ट नंबर पे आप कॉल कर लो, या आप व्हाट्सएप कर दो, ठीक है। या आप वेबसाइट के अंदर जाओ, वहां पर व्हाट्सएप दिया हुआ है। वेबसाइट क्या है सर? वेबसाइट भी बहुत आसान है, W W W dot gate academy dot C O dot in. इस वेबसाइट में जाकर के आप जो है एटीसी का कोर्स ले सकते हो। देखो इतना तो तय है कि यार सेल्फ प्रिपरेशन करके, मिसगाइड होकर के, या यूट्यूब पे कंटेंट खोज खोज के पढ़ करके आप एक सही पथ पर प्रदर्शित हो गए, इसे मात्र एक संयोग कहा जाएगा। सीधी बात, नो बकवास। तो एटीसी में मैथ्स लेवल अप है। आपको थोड़ा सा भय लग रहा होगा कि सर कैसे प्रिपरेशन होगी, तो उसी के लिए आप लोग को सही गाइडेंस चूज करना है, और सही गाइडेंस है गेट एकेडमी। एटीसी आप ज्वाइन करें, बैच आप ज्वाइन करें, हमारे साथ प्रिपेयर करें। हाँ, बट जो बच्चे ऐसे हैं जो नहीं सर सेल्फ ही करेंगे हम, और हम कर सकते हैं, हम कर रहे हैं, हम करना चाहते हैं, तो मैंने आपको सिलेबस बताया। इस सिलेबस के अंदर आप पॉइंट टू पॉइंट जाकर के एनसीईआरटी की बुक आप फॉलो कर लें, एनसीईआरटी की बुक आप फॉलो कर लें, और ज्यादा है तो आप एग्जाम्पलर वगैरह सॉल्व कर लें, ठीक है। एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर सॉल्व कर लें, थोड़ा सा गुड लेवल क्वेश्चन वहां से मिल जाएगा आपके पास। आप जो है बेसिक ट्वेल्थ, जो भी आप बोर्ड पढ़े हो, जो भी आप बोर्ड, जिस बोर्ड में भी पढ़े हो, वहां की इलेवन ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स की बुक लेकर के उसके एग्जाम्पल्स आप सॉल्व कर सकते हैं। मैंने जो टॉपिक बताया उसी टॉपिक से रिलेटेड आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। आप एटीसी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, और मैं SELECTION वाले क्वेश्चंस आपको दिखाऊंगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपको दिखने वाले हैं एटीसी के एग्जाम में, वो आप कर सकते हैं। बट हाँ, आप इतनी सारी चीजों को सेल्फ करने से आपको थोड़ा सा लगेगा कि सर कैसे होगा, इसलिए आप थोड़े से अमाउंट में पूरा का पूरा गाइडेंस टेक्निकल पर प्लस एप्टी प्लस आपके पास technical in the sense maths और फिजिक्स की बात कर रहा हूं, प्लस आपके पास इंग्लिश हिंदी सारा कुछ, सारा कुछ आपके पास जो है पैंतीस सौ रुपए में आपको मिल जाएगा। तो आप एटीसी की बैच ज्वाइन कर ही लेना और प्रिपरेशन हम लोग के साथ स्टार्ट कर दीजिए। वेबसाइट विजिट करिए और एंजॉय करिए एटीसी की बैच विमान बैच के साथ में, ठीक है। तो ये मैथमेटिक्स का सिलेबस मैंने पॉइंट टू पॉइंट बात करी, सात मॉड्यूल की, सातों के सातों मॉड्यूल हमको करके जाने हैं। इसके अलावा जब भी मुझे ऐसा फील होगा कि यार ये टॉपिक आप कर लें, मैं उसके क्वेश्चन आपको लेके आऊंगा, दिखाऊंगा। कुछ क्वेश्चन की बात मैं करूंगा आने वाले तीन चार दिनों में, और डेफिनेटली आपको उससे फायदा मिलेगा अगर आप सेल्फ कर रहे हो। अदरवाइज आप ज्वाइन करके पढ़े हो तो फिर तो कोई बात ही नहीं, आप सीधे लाइव ऐप में पढ़िए, यूट्यूब पे आप जाके घूमिए फिरिए मत, सीधे लाइव ऐप पे आप प्रिपरेशन अपनी करते रहिए, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, जय हिंद।